आज बनाएंगे दोस्तों झटपट से बनने वाली सब्जी, वो भी बीन्स से, चटपटी हरी बीन्स। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज हम बना रहे हैं बीन्स से काफ़ी बढ़िया सब्जी, वो भी चटपटी। आपको मज़ा आ जाएगा एक बार अगर आप इस तरह से बनाएंगे और खाएंगे, झटपट से बन जाएगी आपकी। सात से आठ मिनट में आपकी सब्जी बनकर रेडी हो जाएगी झटपट से। तो चलिए बनाते हैं बीन्स की सब्जी। बीन्स की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ ली है 200 ग्राम बीन्स। इस तरीके से मैंने पहले ही इसको धो लिया था और पानी इसका साफ कर लिया था कपड़े की सहायता से। अब इसे काट लेते हैं। काटेंगे आप चाहे तो आप चाकू से काट लें या फिर सीजर से काट सकते हैं। तो इस तरीके से आपने सारी बीन्स को काट लेना है। दोस्तों जो बीन्स होती हैं हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होती हैं, खासकर डायबिटिक पर्सन के लिए बीन्स बहुत ही बढ़िया होती हैं। हड्डियां मजबूत करने के लिए काम आती हैं और भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं हमें बीन्स से, जैसे कि इम्यून सिस्टम को बढ़ा सकते हैं इसके खाने से, आंखों के लिए बेहद फ़ायदेमंद है, दिल के लिए भी बहुत ही बढ़िया है बीन्स। आप इस तरह से एक बार इसकी सब्जी बनाकर ज़रूर देखें, बहुत ही मज़ा आ जाएगा आपको खाने में और बनाने में, क्योंकि ये झटपट से तैयार हो जाएगी। तो चलिए बीन्स तो हमने काट ली है, इस तरीके से आप फटाफट से काट लें या फिर पहले ही आप काट के रख लें। तो बीन्स मैंने काट ली है। दोस्तों ये जो बीन्स है हम आज दो तरह से बनाएंगे, दोनों तरीकों में से आप एक तरीके से बना सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगेगी सब्जी आपको, हेल्दी और स्वादिष्ट। तो चलिए अब हमने बीन्स को उबालना है। आप चार मिनट के लिए इसको उबालने के लिए रख दें गैस पर। पानी लेकर या फिर गर्म पानी में आप डालकर इसको फटाफट से उबाल लीजिए। दो तीन मिनट जितने भी लगेंगे आपके उबालने में, बस वही टाइम आपका लगेगा, बाकी सब्जी बनाने में बिल्कुल भी टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा। तो इस तरीके से बीन्स हमने उबाल ली है। अब इसको क्या करेंगे, पानी इसका रिमूव कर देते हैं ताकि ये और ना पके, बस इतनी ही हमें पकानी है यानी उबालनी है। तो ये सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तो ये पक चुकी है। इसका पानी निकाल लेते हैं और ये पानी आप फेंकिए मत, इसका आप जूस बनाकर ले सकते हैं, यानी इसमें नींबू और धनिया मिलाकर आप ले सकते हैं या फिर इसका सूप बनाकर ले सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों इस पानी को फेंकिए मत, हेल्दी पानी है, बहुत ही बढ़िया पानी है। और ये रही बीन्स। बीन्स को हम ऐसे ही रख दे थोड़ा ठंडा होने के लिए। अब क्या करेंगे, एक लेते हैं पैन, गैस पर रख दे। आपने इसमें तीन से चार चम्मच ऑयल के डाल लेने हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपने तेल डाल लेना है, इसमें ऑयल डाल ले कोई भी, आप सरसों का तेल भी ले सकते हैं, सरसों के तेल में भी आपकी ये रेसिपी बहुत बढ़िया बनेगी। और चाहे तो आप देसी घी में भी इसको बना सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनेगी। तो इस तरीके से दोस्तों आपने तेल को गर्म कर लेना है और इसमें डाल लेना है एक चम्मच कटी हुई लहसुन का। मैंने ये पहले ही काट कर रख ली थी। अब लेंगे दोस्तों, जैसे ही थोड़ी सी भून जाए इसमें डाल लेते हैं एक कटा हुआ प्याज। आप चाहे तो इसे ग्राइंड करके भी ले सकते हैं या फिर पेस्ट बनाकर भी ले सकते हैं, जैसे आपको सुटेबल लगे वैसे आप कर लें। तो इस तरीके से मैं प्याज को भूनूंगी। तो देखिए थोड़ा सा कलर चेंज होते ही आपने इसमें, तो देखिए थोड़ा सा ये भून चुका है। अब इसमें डाल लेते हैं एक चम्मच साबुत वाला जीरा, इसको मिला देते हैं और डालेंगे इसमें एक चम्मच धनिया। धनिया आप चाहे तो साबुत ले लें या फिर कुटा हुआ ले लें या फिर पाउडर भी ले सकते हैं। इसको मिला देते हैं अच्छे से, थोड़ा सा इसको रोस्ट कर लेते हैं। अब जैसे ही हमारा प्याज भूनने लगे, देखिए इस तरह से हो जाए तो आपने इसमें डालना है हींग आधा छोटा चम्मच। हींग से आपकी रेसिपी बहुत बढ़िया बनती है और हेल्थ के लिए तो बढ़िया रहता ही है हींग। तो हींग जरूर डाला करें किसी भी सब्जी में। मैं तो हर सब्जी में हींग डालती हूँ। इससे क्या होगा, हमारा पेट साफ रहता है और शरीर को अनेक बीमारियों से बचाता है। तो हींग का प्रयोग जरूर करें आप। तो इसको मिला देते हैं। देखिए अब इसमें डाल लेते हैं अदरक। अदरक एक इंच लें और इसको इस तरह से घिस कर डाल लें या फिर आप इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। इसको भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं। जैसे ही दोस्तों ये रोस्ट हो जाए, इस तरह से हो जाए, देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, तब आपने इसमें डालना है एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का। ये तीखी बिल्कुल भी नहीं होती, बस इससे कलर आता है बढ़िया सा। आप चाहे तो डेगी मिर्च भी ले सकते हैं। और एक चम्मच छोटे वाले इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। दोस्तों इस टाइम पे जो आप डेगी मिर्च या काश्मीरी लाल मिर्च और हल्दी का प्रयोग करते हैं ना इस टाइम पर, तो आपकी सब्जी बहुत ही बढ़िया बनती है। एक तो खाने में भी टेस्टी बनती है और एक कलर भी इसका बहुत बढ़िया आता है। अब देखिए इसको रोस्ट कर लेते हैं थोड़ा सा। रोस्ट करने के बाद इसमें डालेंगे एक कटा हुआ टमाटर। चाहे तो आप इसका पेस्ट बनाकर भी ले सकते हैं या फिर इस तरह से इसको काट कर भी ले सकते हैं, जैसे भी आपको सुटेबल लगे वैसा आप कर लें। तो इस तरीके से दोस्तों टमाटर को हम अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि टमाटर हमारा अच्छे से भून जाए, मसाला अच्छे से पकना चाहिए बस। तो इस तरह से करते हुए टमाटर को आपने रोस्ट कर लेना है। और टमाटर डाला है तो यहाँ पर हम इसमें इसी टाइम पर नमक भी डाल लेते हैं ताकि जो टमाटर है एकदम से रोस्ट हो जाए, अच्छे से पक जाए। तो इस तरीके से मैंने नमक भी मिला लिया है। बस पूरी सब्जी के नाम का मैंने अभी नमक मिला लिया है। आप चाहे तो थोड़ा सा डाल लें, थोड़ा बाद में डाल लें या फिर पूरा भी डाल सकते हैं, आपकी इच्छा जो हो वो कर लें। तो इस तरीके से सारा टमाटर भून लेना है, अच्छे से मसाला तैयार कर लेना है। तो टमाटर हमारा भून चुका है, देखिए इस तरह से हो गया है। अब इसमें डालेंगे बीन्स जो हमने उबाल कर रखी थी। देखिए दो मिनट में आपकी सब्जी रेडी हो जाएगी। बस जितना भी टाइम लगेगा ना आपका उबालने में लगेगा, बाकी सब्जी तैयार करने में आपको ज़रा भी टाइम नहीं लगेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप फटाफट से सब्जी बना सकते हैं। सुबह सुबह की भाग दौड़ हो, बच्चे स्कूल जा रहे हों तो फटाफट से आप ये रेसिपी बना सकते हैं, देर नहीं लगेगी बिल्कुल भी। अब इसमें डाल लेते हैं इसको मिक्स करके एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच ही हरी मिर्च कटी हुई मैं डाल रही हूँ इस तरीके से। आप चाहे तो इसमें रेड मिर्ची भी डाल सकते हैं। और दो चम्मच मैं ले रही हूँ पर हरा धनिया काट कर और इसको मिक्स कर देते हैं। बहुत ही बढ़िया टेस्टी सब्जी बनेगी आपकी, इस तरह से बनाकर ज़रूर देखें। अब दोस्तों हम इसको दो तरीके से बना रहे हैं, एक हम एग वाली बनाएंगे इसको और एक विदाउट एग से बनाएंगे। अब देखिए थोड़ी सी पक चुकी है सब्जी। अब इसमें डाल लेते हैं एक सीक्रेट चीज़ जिससे आपकी बीन्स बहुत ही बढ़िया बनेगी। इसमें डालेंगे हम एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को आप इस तरह से डाल लीजिए, बहुत ही बढ़िया टेस्टी सब्जी बनेगी। अब देखिए दोस्तों हमारी सब्जी पक चुकी है लगभग। अब हम इसे दो तरीके से बनाएंगे ना, तो हम इसमें से आधी निकाल लेते हैं, यानी आधी सब्जी हम विदाउट एग के बनाएंगे और आधी सब्जी हम एग के साथ बनाएंगे। तो ये वैसे तो सब्जी तैयार हो गई है, हम इसमें से आधी निकाल लेते हैं, वो हमारी विदाउट एग रहेगी। और इसमें डाल लेते हैं हम दो अंडे इस तरह से मैश करके इसको मिला देते हैं। बस दो मिनट आपने और पकाना है, इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे। और इसमें थोड़ा सा डाल लेते हैं नमक, क्योंकि एग के लिए तो हमें नमक चाहिए ही है। थोड़ा सा इसमें डाल लेते हैं लाल मिर्च पाउडर, ताकि और ज़्यादा टेस्टी बन जाए। तो लीजिए दोस्तों हमारी सब्जी रेडी है बनकर। तो आप इस तरीके से चाहे तो आप एग वाली बना लीजिए, चाहे आप विदाउट एग वाली बना लीजिए, दोनों तरीकों की सब्जी रेडी है। बस इसको सर्व कर लीजिए। देखिए दोस्तों कितनी बढ़िया सब्जी बनी है, बहुत ही टेस्टी और फटाफट से झटपट से हमने ये सब्जी बना दी है। तो आप दोनों में से कोई भी सब्जी रेडी कर सकते हैं, आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप कब बना रहे हैं सब्जी, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक धन्यवाद।